Hello students, आज हम लोग theorem of perpendicular axis के बारे हो पढ़ेंगे, कि अगर कोई system है, जो की एक plane पे रखा गया है, मतलब की x and y position पे रखा गया है, तो उसे अगर हम लोग z direction में घुमाएं ऐसे, गोल ऐसे घुमाएं, जिसका origin सेम होना चीज़, जिसका access सेम होना चीज़, तो वो system का जो भी हमार moment of inertia रहेगा z axis पे, वो sum of the moment of inertia of x axis प्लस y axis के बराबर रहेगा, और इस तरीके से हम लोग i axis का moment of inertia निकाल पाएंगे with respect to the z, तो यह लिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को और समझने की कोशिस करते हैं, तो देखें बहुत simple सा है, सबसे पहरे तीन axis बना लेता हूँ है, तो इसको मान लीज़े z axis, यह मान लीज़ेगा y axis और इसको मान लीज़ेगा x axis, ठीक है, अब x और y axis पे एक point रखा गया है, जो की है, कुछ भी point आप रख लीज़े, मान लीज़े की p point रखती है, ठीक है, जिसका mass m है, अब इसको समझिये गए यहां से, x axis से इस particular point की, जो m है, उसकी दूरी है y, इतना, इसको बोलते है y देखे, यहां से यहां से यहां तक है, ठीक है, अब y axis से इस particular m point, इस p point की दूरी है, x, m point रख लेते हैं, p a दीज़े, ज्यादा बेटर भाएगा, ठीक है, अब z axis से इसकी जो दूरी थी, इसको मान लीज़े, r, ठीक है, अब मेरे पास में एक system है, दिखातों मैं आपको इस टाइप से है, देखे, मान लीज़े, कि यह जो diary है, यह एक plane है, रखा गया है, इसको इस type से देखे, ठीक है, इस type के यह जो मानेंगे x axis मान लीज़ेगा, और यह वाला मान लीज़ेगा y axis, ठीक है, z axis, इसको उपर जाएगा तो z axis बनेगा तो यह उपर अभी जा नहीं रहा है, ठीक है, अब इस इसको मैं rotate करना चाहरा हूँ, देखिए, तो इसका axis को आप यहां मानिएगा, ठीक है, तो इसको मैंने ऐसे rotate करना चालू कर दिया, देखिए, इस type से गोल-गोल ऐसे घुमने लग जया, तो इसका moment of inertia कुछ बना होगा, देखिए, यह है ना, यह आपके तरफ में आ रहा है, इसको मान लिजएगा y और इसको मान लिजएगा x axis, तो यह इस type से घुमना चालू कर दिया, z axis के, z axis पकड़िएगा और इसको ऐसे घुमाना चालू करिएगा, ठीक है, तो z axis पे इसका moment of inertia क्या बनेगा, तो इसका relation, इस वाले z axis का relation, अगर मैं इसको बोलू कि x axis पर घुम जाहता हूँ, ठीक है, या तो यह y axis है, तो मैं इसको इस type से घुमाना चालू तो यह जो z axis है, z axis मतलब ऐसे जो घुम रहा था, इसका relation, इस type का घुमने का relation, इसके सात में क्या बनेगा, और इसके सात में क्या बनेगा, इसको हम लोगो देखना है, ठीक है, तो बहुत ही simple स होता है तो इसका relation जो निकला गया है वो निकला गया है i of z equal to i of x plus i of y ठीक है ऐसा simple सा इसलिए है देखें क्या होता है अगर मेरा जो system था वो अगर x-axis की 4 तरफ ऐसे घूमें इस टाइप से घूमगा है ठीक है अगर x-axis इसको लिया गया तो देखें यह इस टाइप से घूमेंगा तो यहां से यहां एम का perpendicular जो distance है वो कितना होने वाला है y होने वाला है देखें perpendicular axis को बोड़ जाता ठीक है x y और z तीनों के तिनों की perpendicular है तो देखें जब x-axis पर घूमेंगा तो यह वाला इस टाइप से घूमेंगा ना तो moment of inertia about x-axis तो x-axis पर क्या बनेगा moment of inertia तो i of x बनेगा summation of m y square यही बनने वाला है मतलब y point पर कुछ भी हो सकता है अब इसको आप i ले सकते है यहां पास में i equal to 1 to n तक लिजे m of i और y of i इस टाइप से भी आप इसको ले सकते हैं फिलाल में हम लों से summation करेंगे कि x-axis पर जब y वाले घूमेंगे इस टाइप से तो y पर जो भी particles से जितने भी distance पर रखे गया है सब को उसके mass से multiply करके i-axis का moment of inertia निकाला जाएगा ठीक है इसको complicated ना करके simple form में step से लिखा जाता है ठीक है ठीक अब अगर moment of inertia about y-axis अगर निकालना चाहता हूँ मैं तो क्या निकलेगा तो देखिए ये y-axis है तो y-axis के चाब तरफ में ऐसे घुमाऊंगा तो इसके perpendicular कौन सा distance आ रहा है x distance आ रहा है तो moment of inertia of y equal to summation of m of x square यही आने वाला है ठीक है अब देखिए ये r है यहाँ से देखिए ये r अगर आप इसको जहां से देखिए परपेंडिकुलर है तो ये y है तो ये भी y है r मुझे निकालना है तो using the pythagoras theorem से पहले देखिए moment of inertia about z-axis z-axis पर गुमाऊंगा मैं तो ठीक है तो i of z equal to क्या आएगा summation of m r square ठीक है using the pythagoras theorem r square is equal to kya मिलने वाला है मुझे x square plus y square यही मिलने वाला है ठीक है तो put करिए summation of m x r square के जग़ा क्या put करेंगे x square plus y square इसको इससे multiply करेंगे तो है कि summation of m x square summation of m y square यही आने वाला है ठीक है summation of m x square क्या है i of y summation of my square क्या होता है i of x and this is i of z and this is our formula which we already know that कि इस formula को कैसे निकाला जाएगा ठीक है I hope आपको भी सौज में आ रहा होगा कि perpendicular axis कैसे work करता है अब आपको मैं एक example बताया था कि मान लिजे कि यह हमारा एक object है अब इसको मैं z axis पर घुमा रहा हूँ इस तरीके से तो z axis का formula क्या बन के आएगा मेरे पास में z axis का formula यह बादा है ठीक है इस z axis के formula को अगर मैं relate करना चाहता हूँ अब लिजे यह x axis है तो इसको मैं इस तरीके से अगर घुमाना चाहूँ तो मेरा formula क्या बन के आएगा और अगर इसको मैं y में घुमाना चाहूँ तो क्या बन के आएगा इसका यह जो axis है यह देखिए यह center है यह आपस में इसको change नहीं करना है यह देखिए पहले यह ऐसे घुम रहा था ठीक है देख रहा है अब इसी point पे लेके इसको axis बना के ऐसे घुमाना है इसी axis को point बना के इसको ऐसे घुमाना है इधर घुमाई है यह दो घुमाई है इससे फरक नहीं पड़ता ठीक है इसके उपर एक छोटास question करते है आप एक बुक से लिया गया है मानते हैं हम कि एक हमारे पास में circular disk है क्या है एक circular disk है और वो circular disk को मैं क्या कर रहा हूँ घुमाना हो देखिए इस type से मेरे पास में एक circular disk है यह इसका axis है यह वाला इसको object axis मान सकते है ठीक है तो इस axis के चालो तरफ यह ऐसे गोल गोल घूम रहा है तो इसका moment of inertia कितना निकल के आएगा इसका moment of inertia पहले से given दिया हुआ है mr square divide by 2 this is your moment of inertia ठीक है अब इसको मैं चाहता हूँ कि यह z axis के जगे x axis पे rotate हो मतलब कि यह जो इसका x axis है इस पे यह ऐसे गोल गोल s type से घूमे ठीक है देख रहा है अभी यह ऐसे घूम रहा है अब मैं चाहता हूँ कि यह अपने diameter के हिसाब से घूमे ठीक है देख रहा है इस type से घूमे तो अगर यह diameter पे ऐसे घूम रहा है अभी ये फिलाल में radius पर गूम रहा था अब मैं चाहता हूँ कि ये diameter पर गूमे तो इसका नया moment of inertia क्या बन के आएगा तो बहुत simple सा देखे अभी ये इसकी सबसे गूम रहा था तो I of Z equal to ये आया है अब I of Z equal to I of X plus I of Y रहने वाला है अब because of की एक circular disk है हमारा तो I of X और I of Y का जो moment of inertia है वो दोनों पराबर आने वाला है तो हम assume करते हैं कि I of X is equal to I of Y होने वाला है तो इसको लिख सकता हूँ 2 of I of X तो अगर मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ तो 2 I of Z क्या आने वाला है मेरे पास में I of Z I of Z है M R square divided by 2 और यह है I of X तो 2 को यहाँ पास में नीचे लिया येगा ठीक है तो मैं यहाँ बना के दिखाता हूँ आपको तो 2 अगर नीचे आया तो क्या आएगा M R square divided by 4 is equal to I of X तो I of X का हम easily निकाल सकते हैं moment of energy है using the formula of perpendicular axis इस formula को use से हम बहुत ही असाने से निकाल पाएंगे ठीक है तो अगर इसको diameter की form में ऐसे घुमाया जाए ऐसे गोल गोल ठीक है diameter को पकड़के steps घुमाये तो moment of energy है M R square divided by 4 आपके book में एक चार्ट दिया गया है तो अगर आप इसको देखेंगे तो आपको same formula नजर आएगा और इसको बहुत ही easy तरीकी से निकाल सकते हैं ठीक है तो I hope आपको अब ये perpendicular axis अब clear हो गया होगा इसके अलावा कोई doubt आएगा तो comment session में दालिएगा questions की practice करिए कोई question आपको नहीं बन रहा है और अभी तक हमारे चैनल से आप नहीं जुड़े हैं तो subscribe करना बिल्कुल भी न भूने हमारे चैनल को Thank you for joining this video